हेलो हैं वेलकम फ्रेंट्स तो माँ चानल लर्न तो सक्षी आज अब इस वीडियो में सिखेंगे हाउ तो काल्केट मोमेंट अफ इन शॉप आई सेक्षिन और यह आई सेक्षिन अपना सिमेट्रिक है सिमेट्रिक यानने की इसका सीजी इन एक्स आन वाय एक्सिस में एक्दम इस अग्सान पर होगा संट याने कि जब अब आप यहां पर इस वीगों को तीन डर्क रेंगल से डिवाइट करोगे तो पहला रेंगल में यह डिवाइट किया इसे लिखा वन दूसर्ट रिखा लिए होगया इसे लिखा मैंने तू और अर्स रो इन अपन रो आप से e2 y2 प्लस A3 Y3 अपॉन A1 प्लस A2 प्लस A3 करेंगे तो भी आपका आंसर इसके exactly half मेंगा जो कि यह पूरा डिसेंसा 120 उसका half कितना होगा 60 तो यहां पर थोड़ा smart work करना है क्योंकि यह figure symmetric है तो आप वह formula बिना apply किये directly आपका y-bar निकाल सकते हो तो y-bar मिलता हमे 60 अब हम कि यूज करना पड़ेगा इसलिए परलें निकाल के रख देते हैं वाइन कितना होगा इस figure का cg मैंतला इस figure cg वाइक्स में का पर होगा 20 के half में यानिकी 10 फिर वाइटू वाइटू कितना होगा आपके second अले figure का cg जो कि 80 का half होगा 40 प्लस यह नीच अला remaining distance कितना 20 तो यह distance is 80 plus 20 that is 100 तो इसका आजाएगा 110 अब यह हम यूज करेंगे अगले ixx निकालने के लिए तो आपका इस figure का ixx होगा it will be equal to ixx of 1 plus ixx of 2 plus ixx of 3 तो सबसे पहले हम निकाल लेंगे ixx1 ixx1 क्या होगा 1 by 12 into bd cube plus ax square यह ता parallel access थे है नमका formula तो यहाँ पर 1 by 12 into हमने xx access draw किया जो कि इसके center में था यह वो आपका xx1 axis ठीक है तो area of first figure is 60 into 20 into h square h मतलब आपके इस पूरे figure का cg minus आपका जो यह figure है उसका cg उन दोने के बीच का तो यह कितना होगा it is y bar minus y1 तो y bar कितना है y bar था 60 minus y1 हमने इसलिए पहले calculate करके रखा है जो कि था आपका 10 इसका square इसका square तो इससे आपको आजाएगा something mm raised to 4 यह होगा ixx1 फिर आप निकाल लोगे ixx of 2 ixx2 क्या होगा ixx2 second अले figure के लिए तो इसके लिए 1 by 12 into अब second अले figure के लिए हमने यह xx2 access draw किया तो यह xx2 suppose यही है xx2 थीक है xx2 अब यहाँ पर यह access draw करने पर कौनसा distance का हुआ 80 का distance तो उसका cube 80 का cube into remaining distance remaining distance is 20 plus area area क्या है उसका 80 into 20 80 into 20 plus h square अब इस figure में h square का formula क्या होता है अपना पहले के लिए y bar minus y1 second के लिए y bar minus y2 third के लिए y bar minus y3 तो यहाँ पर y bar y bar minus y2 किया का square तो 60 का 60 minus 60 इसका square तो यह होगा 0 तो यहाँ पर यह पूरा time हो जाता है 0 ऐसा क्यों हुआ क्यों क्योंकि अपने पूरे figure का CG और इस particular figure का CG दोनों point side कर रहे है इसलिए वो 60 minus 60 होके 0 हो गया और हमें सिर्फ x से जाज़गा इतने calculation से यहाँ मिल जाएगा i6 2 जो यहाँ पर आप निकालो के i6 3 जो कि होगा आपके 3rd figure का यहाँ पर आपने 3rd figure के लिए i6 3 axis draw किया यह x3 है x3 ठीक है तो यहाँ पर यह x3 draw करने पर कॉंसर रेसेंट का 20 तो मतलब यहाँ पर 1 by 12 into 20 का cube into remaining distance it is 60 plus area area कितना है 60 into 20 60 into 20 plus into x square h क्या होता है y bar minus y3 y bar minus y3 यह कितना होगा यह होगा y bar कितना था आपका 60 minus 110 ठीक है इसका square क्योंकि y3 आपका 110 था तो यहाँ पर आपका इसका value आता है 50 और यहाँ पर आपका 60 minus 10 is also 50 तो मतलब आपका i x x 1 और i x 3 सेम आएगा यहाँ पर something mm raised to 4 और यह same क्यों आया क्योंकि यह figure symmetric था तो यह distance आपका इसका जो i x x और इसका i x x सेम आएगा ठीक है तो आप directly भी आप यह common sense लगा सकते हो कि यहाँ पर जब symmetry है तो इसका i x x और i x x सेम आएगा तो आप directly यहाँ पर i x x 1 calculate करके उसका twice कर दोगे क्योंकि same इसका आने वाला है तो आपका formula कर जाएगा sorry आप m raised to 4 जो कि होगा i x x और इस पूरा figure जो आपका i section था तो इस तरह से हमने इस वीडियो में सिखा है एक symmetrical i section का calculation moment of inertia का मेरे next video में होगा unsymmetrical i section तो अगर आपको सब कुछ समझा है तो प्लीज मेरे वीडियो को like कीजे अपने दूस्का शेयर कीजे और साथी साथ मेरे चैनल को subscribe है बिगीजे थैंक यू